हेलो फ्रेंड्स, गुड इवनिंग। कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे और आप सभी का मेरे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। तो फ्रेंड्स, अगर अभी तक आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और मेरे वीडियोस को लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा। तो फ्रेंड्स, अभी इवनिंग का टाइम हो रहा था और मैं यहाँ पर दिया बाती कर रही हूँ घर में, क्योंकि हमारे घर में रोज़ाना शाम को दिया बाती करा जाता है। आ, मेरी मम्मी भी करती थी, मेरी सासू माँ भी करती थी और हर घर में जितने भी मतलब लगभग सभी के घर में शाम के टाइम में दिया बाती ज़रूर होती होगी। तो यहाँ पर दिया बाती का टाइम हो रहा था तो सबसे पहले मैं ऊपर अपने तुलसी मंदिर में गई तो हवा चल रही थी ऊपर में तो दिया नहीं जलता, तो इसलिए मैं अगरबत्ती जलाकर आ गई हूँ और घर में और आँगन में मैं दिया दिखा दूँगी। तो यहाँ पर पूरे घर में मैंने दिया दिखा दिया है। अब बाहर की तरफ भी मैं दिया दिखा देती हूँ। और अभी यहाँ पर फिर मैं मंदिर में आ गई थी यहाँ पर, तो यहाँ पर भी मैं दिया बाती कर लेती हूँ। और सिंपल सा एक छोटा सा आप बोल लीजिए पूजा वही होता है शाम के टाइम में। तो बस यहाँ पर दिया बाती हो गया है। और काफ़ी ज़्यादा आज गर्मी का मौसम था और घर में कुछ भी सब्ज़ी नहीं था आज, तो और मतलब सब्ज़ी भी नहीं था और प्लस में सब्ज़ी मुझे बनाने का मन ही नहीं कर रहा था, क्योंकि इतनी ज़्यादा गर्मी थी ना कि किचन में खड़े होने का भी मन नहीं कर रहा था। तो मैं सोचा कि झटपट से कुछ निपटा देती हूँ कुछ बना के। तो सब्ज़ी अगर कोई रोटी मैं बनाऊँगी तो उसके लिए सब्ज़ी चाहिए होगी, तो मैंने सोचा कि आलू के पराठे बना देती हूँ और जल्दी जल्दी भी बन जाता है ये और इसके साथ सब्ज़ी भी नहीं लगती है। आप जो है इसको सॉस वगैरह या तो अचार के साथ या फिर कोई भी मीठी चटनी के साथ आराम से खा लेंगे सभी लोग। तो मैं फटाफट से यहाँ पर आलू बॉईल करने के लिए चढ़ा देती हूँ और आज बनाऊँगी मैं आलू के पराठे। बच्चों को भी पसंद है और हम लोग भी वही खा लेंगे। तो यहाँ पर मैंने इलेक्ट्रिक वाले चूल्हे पर चढ़ा दिया है कुकर और यहाँ पर आलू बॉयल होगा। यहाँ पर मैंने गैस का चूल्हा जो होता है ना ऊपर का हिस्सा, उसको मैंने धो दिया था, तो अभी मैं इसको लगा देती हूँ। और ये दूध है ना सुबह आया था, तो सुबह मैं गर्म नहीं की थी क्योंकि कल का दूध बचा हुआ था, तो वही जो है सुबह से चल रहा था। तो अभी ये है सुबह दूध आया था तो इसको मैं फ्रिज में भर के रख दी थी और अभी मैं इसको गर्म करूँगी। तो यहाँ पर इधर मैंने दूध भी चढ़ा दिया है और उधर जो है आलू बॉयल हो रहा है। और यहाँ पर मैं जल्दी जल्दी अपना काम कर रही हूँ और अभी ना ज़्यादा टाइम भी नहीं हुआ है, साढ़े छः, हाँ साढ़े छः ही बज रहे थे। तो गर्मी इतनी ज़्यादा थी ना, तो दिन में तो किसी तरह काम चल जाता है, लेकिन रात को पता नहीं क्यों, जबकि रात में धूप भी नहीं होती है फिर भी इतनी ज़्यादा गर्मी क्यों होती है पता नहीं। और सिर्फ ना आ, मतलब बारिश हुई ही नहीं है, इसके वजह से बहुत दिन पहले लगभग पच्चीस एक महीने पहले लगभग बारिश हुआ था, उसके बाद अभी तक बारिश नहीं हुई है। वो भी ना बहुत कम बारिश हुई थी, पाँच छः मिनट के लिए होकर फिर रुक जाती थी, इस तरह की बारिश हुई थी। तो यहाँ पर बैठे बैठे मैंने पंखे के पास आटा भी गूंद लिया है और उसके बाद यहाँ पर मैं आ गई थी फिर से किचन में। यहाँ पर आलू बॉयल हो गया था तो इसको छील के मैं रख ली हूँ और प्याज मिर्च वगैरह मैंने काट कर यहाँ पर रख लिया है, ये देखिए। तो अभी कट चढ़ा, यहाँ पर कढ़ाई मैंने चढ़ा दी है और अभी जो है आलू का मसाला मुझे तैयार करना है। तो इसके लिए यहाँ पर देखिए जीरा मैंने दे दिया है तेल में। जीरा हल्का सा चटक जाएगा, फिर इसमें जो है कटा हुआ प्याज और जो है हरी मिर्च, ये हरी मिर्च ही है जो रेड हो गया है। तो हरी मिर्च और प्याज को भून के अच्छे से नमक डाल के और फिर उसमें जो है हल्दी पाउडर मैं अभी डालूँगी और उसको डालने के बाद यहाँ पर देखिए मैं हल्दी पाउडर डाल लेती हूँ और थोड़ा सा मैंने लाल मिर्च का भी पाउडर डाला है। तो बहुत सिंपल सा मैं बना रही हूँ। उसके बाद आलू को मैंने यहाँ गिलास से मैश कर लिया है क्योंकि मेरे घर में मैशर तो है नहीं और देसी जुगाड़ करना तो हम इंडियंस की खूबियाँ हैं। आप ये सभी हाउसवाइफ का होता ही होगा, कुछ ना कुछ जो चीज़ें हमारे घर में नहीं होती है उसका हम जुगाड़ निकाल ही लेते हैं। तो यहाँ पर देखिए आलू का मसाला रेडी हो गया था तो फटाफट से मैं आलू के पराठे बना रही हूँ और इतना ज़्यादा गर्मी लग रहा था ना फ्रेंड्स, और एक तो मैंने ये लंबी आस्तीन वाला ब्लाउज़ पहन ये आ, सूट पहन लिया है और काफ़ी ज़्यादा इसमें मुझे और ज़्यादा गर्मी लग रही थी। ऐसे तो मैं ज़्यादातर गर्मियों में नाइटी ही पहनती हूँ, लेकिन आज पता नहीं मेरा मन किया तो मैंने ये सूट डाल लिया, लेकिन उसके बाद ही मुझे समझ में आया बहुत ज़्यादा गर्मी थी। तो यहाँ पर देखिए फटाफट से मैं आलू के पराठे बना लेती हूँ और यहाँ पर मैं कभी पसीना भी पोंछ रही हूँ, कभी पराठे भी बना रही हूँ। और पराठे बन गए थे, उसके बाद मैंने बच्चों को दे दिया है खाने के लिए और मैं भी खा लूँगी साथ में क्योंकि बहुत ज़्यादा गर्मी लग रही थी। और यहाँ पर ना थोड़ा सा सॉस बचा था तो ये दोनों भाई बहन एक मिल के और सारा सॉस ख़त्म कर लेते हैं। उसके बाद फ्रेंड्स नीचे खाने के बाद ना और लाइट भी नहीं थी और लाइट कट जाने के वजह से ना जो है कूलर भी नहीं चल रहा था, तो हम लोग ऊपर छत पर आ गए थे। यहाँ बिछौना लगाकर थोड़ी देर हम लोग यहाँ पर बैठेंगे। उसके बाद जो है ठंडी हवा लग रही थी, उतनी तेज़ हवा नहीं थी लेकिन हाँ थोड़ी बहुत तो लग रही थी, मतलब ऊपर में उमस वाली जो गर्मी होती है ना वो नहीं लग रही थी, अच्छा लग रहा था। तो यहाँ पर थोड़ी देर मैं बच्चों के साथ टहलती हूँ और बच्चे यहाँ पर बिछौना लेकर आ गए हैं क्योंकि इन लोगों को यहाँ पर सोना होता है, कभी लेटना होता है, कभी बुक ले आते हैं तो कभी खेलने लग जाते हैं। तो यही सब थी। हम लोग यहाँ पर बैठ के अभी आराम कर रहे थे और बच्चे भी यहाँ पर चंदा मामा को देख रहे थे। बादल तो था लेकिन बारिश नहीं हो रही थी, तो और मतलब बादल घिरे रहने के वजह से ना और ज़्यादा गर्मी लग रही थी। उसके बाद मैं फिर से नीचे आ गई थी तो अभी साढ़े आठ का टाइम हो रहा था तो मैंने सोचा कि नीचे का कुछ काम तो है नहीं तो फिर मैं लाइट्स वगैरह ऑफ़ कर लेती हूँ, फिर मैं ऊपर ही चली जाऊँगी। तो यहाँ पर मैं दूध गर्म की थी तो वो ठंडा हो गया था तो उसमें जोरन डाल के मैं रख दूँगी, सुबह दही बन जाएगा ये और खाने में गर्मियों में अच्छा ही होता है दही। तो गैस वगैरह जो भी था मैंने सब कुछ बंद कर दिया, लाइट वगैरह, क्योंकि बच्चे ही ऊपर हैं, पढ़ाई भी कर रहे हैं और खेल भी रहे हैं और मैं भी चली जाऊँगी ऊपर। तो इस वीडियो को मैं यहीं पे एंड करती हूँ। Thank you, bye bye.